सक्षम न्यूज़ इंडिया में आपका स्वागत है। इस समय हमारे साथ मौजूद हैं विक्रम प्रताप। किस तरह की शुभकामनाएं देना चाहेंगे देशवासियों को?
मैं सबसे पहले ढेर सारा शुभकामना देता हूँ आज के सत्तरवें गणतंत्र दिवस पे कि जो विरासत हमारे पूर्वजों ने हम सबको इतना सुंदर देश जो उन्होंने गुलामी के बेड़ियों से जो जकड़ा हुआ देश था उसे उन्होंने आज़ादी दिला के और एक सुंदर संविधान का निर्माण बाबा साहब अंबेडकर या हम उनके साथ जितने भी हमारे पूर्वज रहे उन्होंने दिया है, तो कहीं ना कहीं उसका शोभा बना रहे, उसका मर्यादा बना रहे, वो सब हम लोग कहीं ना कहीं एक सोशल वर्क होने के, वर्कर होने के नाते, युवा होने के नाते उसकी मर्यादा बनी रहे और हमारे देश की जो मजबूती है वो बना रहे। और मैं नमन करता हूँ वो हमारे जो पूर्वज रहे जिन्होंने अपने प्राणों की आहुति दी जो है, और उनके मन में कल्पना था कि देश हमारा आज़ाद होगा और विकसित होगा, क्योंकि किसी समय हमारा देश जो है विश्वगुरु था जो है, आज भी हमें विश्वगुरु बनना है, हमारा देश इंडिया नंबर वन बनाए। मैं फिर से उनको सबसे ज़्यादा शुभकामना उन हमारे भाइयों को दूंगा जो सीमा पे आज भी बंदूक दुश्मन के सीने पे ताने हुए खड़े हैं और अपने सीने को उठाए हुए खड़े हैं हमारी सुरक्षा और रक्षा के लिए जो है, मैं उनको सबसे ज़्यादा शुभकामना देता हूँ कि देश आपके साथ खड़ा है।
तो अगर हम मेमोरी की बात करें 26 जनवरी को लेकर, ऐसी कोई मेमोरी जो विक्रम जी बताना चाहें?
नहीं, देखिए 26 जनवरी 15 अगस्त तो हम अपने जो आज के दिन में जो शहीद हो रहे हैं हमारे भाई जो है, अमर शहीद बलिदान जो है, कहीं ना कहीं उनके लिए है आज, या हमारे पूर्वज जो, जो जिन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई लड़के जो है 800 सालों से जो हमारा देश गुलाम था, जिनको उन्होंने आज़ादी दिलाई जो है, उनका दिन है आज जो है। और हम जैसे लोगों को उन इतिहास से जो है प्रेरणा लेने का आज विषय होता है कि ये हमें जो ये चमन मिला है वो कैसे कैसे मिला है। आज हम राजनीति के माध्यम से कहीं ना कहीं सत्ता का उपयोग दुरुपयोग करते हैं, देश में कोई भी जो है कुछ भी कर देता है, कुछ भी स्टेटमेंट दे देता है, प्रांतवाद की बात, बात करता है, कोई जातिवाद की बात करता है, मजहब की बात करता है, वो भूल जाते हैं कि नहीं जो है ये प्रांत और जाति और मजहब के लिए हमें ये आज़ादी नहीं मिली जो है, हमें ये भारत देश अखंड बनाने के लिए जो है हमें मिला है। तो कहीं ना कहीं जो है हम भटक जाते हैं। तो ये 26 जनवरी यही बताता है हमें जो है कि हमें हमेशा भारत माता के मान आन आन बान शान को जो है ध्यान में रख के कोई भी काम करना चाहिए जो है।
देश
और पे देखिए क्या होता है कि अभी तक मैं मानता हूँ कि राजनीतिक पार्टियाँ कहीं ना कहीं राजनीति एक सेवा का माध्यम है, और जब हम सेवा करते करते सरकार में जाते हैं तो उसमें भटकाव नहीं आना चाहिए। लेकिन दुर्भाग्य रहा इस देश का जो है कि हमारे वो अच्छे राजनेता जो है जब सत्ता में आते हैं तो भटक जाते हैं। बहुत सारे अच्छे राजनेता जो है रहे जो कि नहीं भी भटके जो है, लेकिन कहीं ना कहीं अब जो है मामला ऐसा लग रहा है कि सत्ता हावी हो जाता है लोगों के उन विचारों पे, अपने विचारधारा को छोड़ देते हैं। तो मेरा, मेरे जैसे एक युवा जो एक सोशल वर्कर है, तो मेरा कल्पना है कि सत्ता कभी भी जो है व्यक्ति के विचारों पे कभी हावी नहीं होना चाहिए। उस जिस विचारधारा में वो जनता के बीच में जाता है और वोट लेता है तो कहीं ना कहीं उसे भूलना नहीं चाहिए। इस देश का मूल हमारे किसान है, हमारा गांव है, तो उसको ध्यान में रखना ही पड़ेगा जो है। अगर देश हमारा विकसित होना चाहिए, अगर होगा तो मुझे लगता है कि शहरों के साथ साथ गांव को भी विकसित करना पड़ेगा। गांव की जो समस्या है उसको मूल रूप से उसको जो है उसका निराकरण करना पड़ेगा जो है। किसानों का जो समस्या है खाली जो है कर्ज माफ़ी से उनका समस्या दूर नहीं होगा जो है। किसानों का आर्थिक स्थिति बदलना चाहिए जो है। और ये सरकार जो है क्यों भूल जाती है बार बार, क्यों कर्ज माफ़ी खाली वोट लेने के लिए लोग कर देते हैं, उसके बाद फिर किस किसानों की तरफ कोई मुड़ के देखता नहीं है। तो मैं चाहता हूँ कि हमारे गांव की तस्वीर बदले, क्योंकि कल्पना रहा जो है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कहा जो है कि भारत अगर विकसित करना है तो पहले गांव को विकसित करना पड़ेगा। तो आज भी हमारे गांव कहीं ना कहीं अविकसित है, हमारे किसान बदहाल हैं, तो किसानों को के अंदर, गांव के अंदर खुशहाली लानी पड़ेगी तो ही हमारा देश खुशहाल होगा जो है।
तो विक्रम जी अपनी जन्म भूमि से भी जुड़े हुए हैं और अपनी कर्म भूमि से भी जुड़े हुए हैं, तो दोनों दोनों को देखते हैं। अगर आप चुनकर आते हैं, अगर आप नेता होते हैं, लोगों के बीच में आते हैं, तो क्या आप दोनों चीज़ों को किस तरह से देखेंगे, किस तरह से कार्य कर पाएंगे कि आप कर्म भूमि में भी लोगों को खुश रखें और अपनी जन्मभूमि को भी लोगों को खुश रख सकें?
देखिए, लोगों के बीच में काम करना कोई ज़रूरी नहीं है कि हम सदन में जाके ही काम कर पाए, सरकार में जाके ही काम कर पाए। निश्चित तौर पे जो विषय होता है, चाहे हमारी जन्मस्थली, हम तो कहते हैं कि हम माँ जसोदा की गोद में यहाँ बैठे हुए हैं, maharashtra की धरती पे, माँ देवकी जो है हमारी उत्तर प्रदेश है, तो निश्चित तौर पे दोनों माओं के प्रति हम लोग समर्पित है। और यहाँ जो मान सम्मान, जो प्यार मिला है, उसके प्रति भी हम चाहते हैं कि maharashtra और मुंबई और मीरा भाईंदर कितना खुशहाल है, यहाँ कितना विकास हो, वो हमें खुशी होगा और इस विकास में हम जैसे लोगों का योगदान हो। और माँ देवकी रूपी जो हमारा जन्मस्थली है उत्तर प्रदेश जो है जौनपुर, वहाँ के विकास के बारे में भी चिंता होता है, वहाँ के युवाओं के बारे में भी चिंता होता है कि वहाँ जो सरकार चली है आज अच्छा काम करे और यहाँ जो सरकार चली है वो अच्छा काम करे। हम लोग जो है समय समय पे, हमारी पार्टी जो है समय मैं Shiv Sena में हूँ, समय समय पे हमारा जो है आ, सरकार में भी आवाज़ उठाती रही है, हमारे संस्कारों का भी आवाज़ उठाती रही है, चाहे हमारे हिंदुत्व का जो है राष्ट्र का मुद्दा हमेशा Shiv Sena उठाती रही है, भगवान राम के मंदिर का मुद्दा जो है चाहे वो सरकार और सदन में जो है सड़क पे हर जगह उठाती रही है। तो निश्चित तौर पे हमेशा मैं ये आ, सोचता हूँ कि जो है यहाँ भी विकास हो और पूरे देश का विकास हो जो है हमेशा ये प्रकल्पना है।
2019 की शुरुआत हो चुकी है, अभी जनवरी की स्टार्टिंग है, लेकिन जब पार्टियों में गर्मा गर्मी देखने को मिल रही है, चाहे कांग्रेस कहें, भाजपा कहें या Shiv Sena कहें, तो इन सभी पार्टियों के साथ अगर Shiv Sena की हम बात करते हैं तो Shiv Sena की पार्टी किस तरह से तैयार है इस चुनाव के लिए, लोकसभा और विधानसभा चुनाव के लिए?
Shiv Sena देखिए एक सेवा का संगठन है, जिसमें बाला साहब ठाकरे ने कहा था कि हम अच्छी एट्टी परसेंट जो है हम समाज सेवा करेंगे करेंगे और बीस परसेंट जो है राजनीति करेंगे, तो उस आधार पे चलती है। Shiv Sena का जो विचारधारा है बहुत खुला है। पहले फर्स्ट नेशन जो है Shiv Sena के डिक्शनरी में है। राष्ट्रवाद हमेशा जो है Shiv Sena प्रथम जो है शीर्ष में रखा है। देश का जब बात होता है, विदेशी आक्रमणकारी का बात, आतंकवादियों का बात होता है, Shiv Sena सबसे फ्रंट लाइन पे खेलती है। बाकी रह गई हिंदुत्व की बात जो है, हिंदुत्व इस देश की आत्मा है जो है, भारत का आत्मा हिंदुत्व है। हिंदुत्व की बात करना इसका मतलब नहीं कि मैं दूसरे मजहब का Shiv Sena विरोध करती है, कभी नहीं करती, कभी नुकसान नहीं पहुंचाती है। लेकिन हिंदुत्व और भगवान राम ये दोनों भारत के बड़े मार्मिक विषय है। और भगवान राम के मंदिर के बारे में जो Shiv Sena ने जो है बहुत पहले से जो है संकल्प लिया है कि भगवान राम का मंदिर बनना चाहिए। तो सरकार से अभी उद्धव जी का दौरा अयोध्या में हुआ, वहाँ जाके भगवान राम का दर्शन किया और कहीं ना कहीं आवाज़ सरकार को लगाया कि नहीं मंदिर बनना चाहिए जो है। तो Shiv Sena कभी चुनाव के लिए जो है राजनीति नहीं करती है, हमेशा जो है इस देश के लिए, maharashtra के लिए, किसानों के लिए, गरीबों के लिए हमेशा जो है काम किया है। और चुनाव उसमें बीच-बीच में आते रहते हैं, तो ऐसे उन्नीस का भी चुनाव आया है, लेकिन जो विचारधारा लेके Shiv Sena चली है वो आगे भी वही लेके चलेगी जो है, उसमें कुछ बदलाव होने वाला नहीं है।
ठाकरे ही बने रहिए आगे और भी खबरों के लिए। कैमरामैन सुंदर के साथ मैं शालिनी सिंह, सक्षम न्यूज़ इंडिया, मुंबई।
आप देख रहे हैं सक्षम न्यूज़ इंडिया, सबसे पहले सबसे तेज।